हेलो दोस्तों, मैं आमिर वेलकम करता हूँ आपको मेरे इस YouTube channel life long learning पर, जहाँ मैं लाता हूँ ऐसा वैल्यूएबल कंटेंट जो आपकी लाइफ में वैल्यू ऐड कर सके। दोस्तों, इस वीडियो में हम आप जानेंगे कि ज़िंदा बकरे का वज़न के रेशियो में आप कितना गोश्त उसमें एक्सपेक्ट कर सकते हो। Live weight ज़िंदा बकरे का वज़न होता है और carcass वेट यानी बकरे की ड्रेस्ड बॉडी का वेट क्या होता है उसको स्लॉटर करने के बाद। दोस्तों, ये सिर्फ एक प्रेडिक्शन है, यानी अप्रॉक्सीमेट वैल्यू है, ना कि कोई fixed value. 30 kilo live weight बकरे में जो गोश्त और दीगर हिस्से होते हैं बकरे के, उनके वज़न का अंदाज़ा आप इस कैलकुलेशन से लगा सकते हो। अगर सपोज एक बकरे का live weight 30 केजीस होता है तो उसमें निकालने, उसमें निकलने वाला मटन का वेट उस live weight का 44.6 परसेंट होता है, जो कि अप्रॉक्सीमेटली 13.4 केजी होता है। ठीक उसी तरह स्किन का वेट, हेड एंड लेग्स का weight, liver, lungs and heart का वेट आप इस चार्ट में देख सकते हैं। जैसे 30 किलो live weight बकरे का meat weight यहाँ पर 13.4 केजी है और जो बकरे के स्किन का वेट है वो 2.5 केजी है, जो होता है परसेंटेज में 8.5 परसेंट। और जो मुंडी और पाए होते हैं उनका वेट होता है 2.8 केजी, अगर परसेंटेज में देखा जाए तो 9.4 percent. Liver, lungs and heart इनका वेट होता है 1 केजी और परसेंटेज में अगर देखा जाए तो ये होता है 3.1 percentage. As the live weight increases, the carcass weight increases by 0.43 to 0.54 kg for every 1 kg increase in live weight. दोस्तों, जिस तरह से live weight इंक्रीज होता है उसी प्रपोर्शन में carcass वेट भी इंक्रीज होता है। जिस प्रपोर्शन में live weight बढ़ता है तो carcass वेट भी बढ़ता है और उसे हम ड्रेसिंग परसेंटेज कहते हैं। ये ड्रेसिंग परसेंटेज काफी हद तक बकरे की डाइट पर डिपेंड करता है। दोस्तों, अभी हम जानेंगे कि आप बकरा किस तरह परख सकते हैं। अगर आपको एक सेहतमंद बकरा चाहिए, दोस्तों इस फोटो में आप देख सकते हैं कि अभी के लिए हम इग्नोर करेंगे कि ये बकरा है या बकरी है, पर इस बकरी की जो कमर है।
जिसे लॉइन कहते हैं। और अगर आप मार्केट में बकरा खरीदने जाते हैं तो इसी तरह जानवर परखते हैं उसकी कमर पर हाथ रखकर। अगर कमर यानी लॉइन पर टच करने से आपको शार्पनेस फील होता है बोन्स की वजह से तो इस जानवर में मीट कम है और बोन्स की क्वांटिटी ज़्यादा होगी। अगर बिना टच करे आप इसे देखना चाहते हैं तो साइड व्यू से देखने पर आपको इस तरह का शेप दिखेगा और बकरे को पीछे से देखने पर आपको कुछ इस तरह से दिखेगा इसका शेप। इस तरह का जानवर में गोश्त की मात्रा कम होती है और बोन्स ज़्यादा होते हैं। इस कैटेगरी, इस टाइप के बकरे को वेरी लीन कैटेगराइज किया हुआ है। तो जो दूसरी किस्म का बकरा या बकरी होती है वो लीन टाइप की होती है। देखिए दोस्तों, अगर कमर या लॉइन का शेप इस तरह का होगा टच करने पर तो ये जानवर लीन कहलाता है। इस टाइप के बकरे में कमर पकड़ने पर गोश्त का लेयर महसूस होगा। अगर आप कंपेयर करें प्रीवियस टाइप के जानवर से तो जहां बोन्स आपको शार्प महसूस हुए, वहीं इस टाइप के जानवर में आपको थोड़ा कम फील होगा। और आप जानवर को साइड में खड़ा देखेंगे तो उसका शेप ऐसे दिखेगा और पीछे से देखने पर कुछ इस तरह का दिखेगा। अभी हम देखते हैं मीडियम साइज के बकरे में अगर आप शॉर्ट रिब्स को पकड़ने से स्मूथ दिखे और लाइटली बोन्स फील हो रहे हों तो इस टाइप का बकरा मीडियम रेंज में आएगा। साइड व्यू और रेयर व्यू से देखने पर बकरे में गोश्त दिखेगा बिना टच किए भी। फैट बकरे में आपको शॉर्ट रिब्स ज़रा भी फील नहीं होंगे। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये जानवर में फैट बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में है। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। लाइक करें इस वीडियो को और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you.